हाय व्यूवर, ये देखिए आज हम ये क्रॉप टॉप बनाना सीखेंगे। इसका नेक देखिए, ये इस तरह से थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का बोट शेप बनाएंगे। और ये देखिए आप इसे पैंट के साथ या सूट के साथ भी कैरी कर सकते हैं। तो देखिए बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। और स्लीव्स देखिए इसकी हमने फुल स्लीव बनाई है और फ्रंट साइड से इस तरह से दिखता है। तो ये बनकर बहुत ही प्यारा सा लगता है। तो चलिए बनाते हैं।
ये देखिए यहाँ पर हमने इसकी स्लीव्स भी कंप्लीट कर ली हैं और ये देखिए नीचे से मैंने इसके 40 Fande यानी कि 40 Fande इसकी स्लीव्स के फ्रंट में रखे हैं। और आफ्टर फोर रॉज के चार रॉ के बाद हम एक एक फंदा दोनों साइड में इसका बढ़ाते हुए गए हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमने इसके टोटल 90 यानी कि 90 Fande मैंने यहाँ पर इसके बना लिए हैं। तो आप अगर थोड़े से हेल्दी हैं तो फिर उसी हिसाब से आप इसके Fande बढ़ाते हुए जाएंगे। तो यहाँ पर मैं आफ्टर फोर रॉ के इसके Fande एक एक फंदा दोनों साइड में बढ़ाती हुई गई हूँ और यहाँ पर हमने नाइनटीन Fande, सॉरी नाइन्टी Fande यानी कि नब्बे Fande कर लिए हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ से इसकी घटाई स्टार्ट की है। तो घटाई मैंने चार तीन और दो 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 सिक्स टाइम यानी कि छः बार मैंने दो दो Fande इसके डिक्रीज़ किए हैं। पहले हमने चार Fande, फिर तीन Fande, फिर दो दो Fande छः बार डिक्रीज़ किए हैं। और जब हम फ्रंट साइड में आ गए हैं तो थोड़े से लूज हाथ से मैंने इसके Fande जो हैं वो क्लोज कर दिए हैं, बंद कर दिए हैं। तो देखिए मेरी ये जो स्लीव है ये मैंने अपने अकॉर्डिंग रखी है। आप अपने अकॉर्डिंग इसकी जो लेंथ है वो कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसकी लेंथ मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने कितनी रखी है। ये देखिए यहाँ से हम इसे मेज़र करना स्टार्ट करेंगे। तो इसकी जो लेंथ है ये देखिए इसकी लेंथ मैंने साढ़े इक्कीस इंच यानी कि 21.5 इंच रखी है टोटल लेंथ। और जो हमने इसकी डिक्रीजिंग की है वो देखिए यहाँ से हमने इसकी डिक्रीजिंग स्टार्ट की है और इसकी डिक्रीजिंग हमने ये देखिए साढ़े अठारह इंच 18.5 इंच से मैंने इसकी डिक्रीजिंग स्टार्ट की है। तो ऊपर हमारी जो टोटल लेंथ है वो ट्वेंटी वन पॉइंट हाफ साढ़े इक्कीस इंच है। तो यहाँ पर मैंने दो सीधे दो उल्टे फंदों की ये सारी स्लीव बनाई है। ये देखिए हमने इसका बैक पार्ट बना लिया है और इसको हमने दो उल्टे और दो सीधे फंदों के साथ बनाया है। और इसकी जो लेंथ है वो देखिए कितनी है, मेज़र करेंगे यहाँ से लेकर इसकी टोटल लेंथ जो है वो 19 इंचेस है, यानी कि 19 इंच है। और इसकी जहाँ से हमने कटाई स्टार्ट की है तो उसकी जो लेंथ है वो ये देखिए 11.5, 11.5 इंचेस, साढ़े ग्यारह इंचेस है। और साढ़े ग्यारह इंचेस से हमने इसकी कटाई जो है वो स्टार्ट की है। और इसके जो हमने नीचे से फंदे रखे हैं वो 82 फंदे हमने इसके रखे हैं। और यहाँ पर हमने जो इसकी कटाई की है वो हमने 4 3 2 1 की इसकी कटाई की है। उसके बाद फिर हमने इसको दो उल्टे और दो सीधे फंदों के साथ बनाया है। ये देखिए इसका बैक पार्ट हमने बना लिया है। अब हम इसका ये देखिए फ्रंट पार्ट बनाएंगे। इसका फ्रंट पार्ट का हमने ये वाला जो पैटर्न है वो आपको पहले सिखा दिया था, तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां जाकर आप इसको सीख सकते हैं। तो आगे के भी हमने सेम ही 82 फंदे रखे हैं और उसके बाद हमने ये देखिए नीचे से बॉर्डर बनाया है, तो हमने दो उल्टे और दो सीधे फंदों का ही बॉर्डर बनाया है। और इसको हमने ये देखिए लगभग साढ़े पाँच इंच इसकी हमने लंबाई रखी है बॉर्डर की। ये देखिए बॉर्डर की लंबाई हमने साढ़े पाँच इंच रखी है, 5.5 इंच रखी है। और हमने ये देखिए इसकी फ्रंट की जो लंबाई है वो 11.5 इंचेस बना ली है। अब हम यहाँ से इसकी शोल्डर की कटिंग स्टार्ट करेंगे। तो ये इसका फ्रंट पार्ट है, यहाँ पर हम 4 3 2 1 की कटिंग करेंगे। तो देखिए इसे टर्न करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, 1, फिर से दो फंदों का एक फंदा, 2, दो फंदों का एक फंदा, 3, दो फंदों का एक फंदा, 4। ये देखिए 4 की कटिंग, 4 की कटिंग हमने कर दी है। बाकी का पैटर्न हम सेम ही डाल लेंगे, दो उल्टे और दो सीधे फंदों के साथ।
ये देखिए, और सेंटर में हम ये वाला केबल का पैटर्न भी डालेंगे। तो यहाँ तक मैं इसे कंप्लीट कर लूँगी और रॉन्ग साइड में हम इसकी शोल्डर की कटिंग डालेंगे। तो ऐसे ही हम चार तीन दो एक की इसकी कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पर हमने फ्रंट में की है और इस साइड में हम इसकी बैक में कटिंग करेंगे। तो मैं ये सारी रो कंप्लीट कर लेती हूँ। अब देखिए सीधी साइड हमने कंप्लीट कर ली है, रॉन्ग साइड में आ गए हैं। तो इसमें भी हम ये देखिए फोर फंदे डिक्रीज करेंगे रॉन्ग साइड में, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन टू थ्री फोर। ये देखिए फोर फंदे हमने डिक्रीज कर दिए हैं। अब दो फंदे उल्टे, दो सीधे, और जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए अब सीधी साइड में आ गए हैं। ये चार फंदे हमने डिक्रीज किए हैं, इसको ट्विस्ट करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन, तीन फंदे डिक्रीज करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, टू, थ्री। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे इसके डिक्रीज कर दिए हैं। बाकी के फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे। ऐसे ही हम इस साइड में बैक साइड में जाकर तीन फंदे डिक्रीज करेंगे, फिर दो फंदे डिक्रीज करेंगे और यहाँ पर बैक साइड में दो फंदे डिक्रीज करेंगे, फिर सीधी साइड में आएंगे एक फंदा डिक्रीज करेंगे और यहाँ पर भी एक फंदा डिक्रीज कर देंगे। तो चार तीन दो एक की हम इसकी कटाई करेंगे। उसके बाद आपको बताएंगे कि आगे कैसे करेंगे।